हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel super tech Ganesh के और एक नए वीडियो में। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप अपने Aadhar card से कैसे लोन ले सकते हैं। दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं कि आप Aadhar card से सिर्फ दो मिनट में पचास हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं। तो कैसे आपको लोन लेना है, लोन के लिए कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाले हैं। तो आपको भी अगर Aadhar card se loan लेना है तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने मोबाइल से लोन अप्लाई करने के लिए, लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी, जिस एप्लीकेशन का नाम है ब्रांच पर्सनल लोन। तो आप अपने मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर में आके इस ब्रांच पर्सनल लोन ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों ये ऐप बहुत ही बढ़िया है, आप इसके थ्रू से पचास हज़ार रुपये तक लोन ले सकते हैं। तो इसको आप इंस्टॉल कर लेंगे। इस ऐप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके भी इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस ऐप को इंस्टॉल करके ओपन करके आपको आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ कि कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। तो देख सकते हैं मैंने ऐप को इंस्टॉल करके ओपन कर लिया है। तो जैसे आप ओपन करेंगे इस प्रकार आपको इंटरफेस दिखेगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा कि आप किस भाषा में इस ऐप को चलाना चाहते हैं। आपको यहाँ पे इंग्लिश, हिंदी, तो लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद अब आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख रहा है, I have a branch account का और एक ऑप्शन आपको दिख रहा है I am new to branch. यानी अगर आप पहले से इस ऐप का यूज करते हैं, आपका पहले से ब्रांच अकाउंट बना हुआ है, इस ऐप में पहले से रजिस्टर्ड किए हैं, तो आप I have a branch account पे क्लिक करेंगे। अगर आप न्यू अकाउंट बना रहे हैं, नया लोन इस ऐप से अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको यहाँ पे दोस्तों जो यहाँ पे I have new branch का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। आप कंट्री को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट किया हुआ है तो मैं इंडिया रहने देता हूँ। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिख रहा है, एक रजिस्टर्ड विथ फ़ोन नंबर का और एक रजिस्टर्ड विथ फेसबुक का। तो अगर आप फेसबुक के थ्रू लॉगिन करना चाहते हैं तो फेसबुक पे क्लिक करेंगे। अगर आप मोबाइल नंबर के थ्रू इसमें रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही फ़ोन नंबर पर आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा दोस्तों। चलिए मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। अब दोस्तों मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको रजिस्टर न्यू अकाउंट का ऑप्शन नीचे दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको यहाँ पे वेट करना है दोस्तों। अब आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी यह ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा। आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है और ओटीपी डिटेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप लॉगिन हो जाएंगे। आपको कुछ सेकंड वेट करना है। तो देख सकते हैं अब आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आएगा। कुछ सेकंड आपको यहाँ पे वेट करना है। तो देख सकते हैं मैं यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। तो आपको इस प्रकार यहाँ पे इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिख रहा है। लोन के लिए अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। अब जैसे अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पाँच सौ रुपये से लेकर चालीस हज़ार रुपये तक का आप लोन ले सकते हैं। दोस्तों पहले इसमें लोन अमाउंट ज़्यादा था, पचास हज़ार तक था, लेकिन अभी लिमिट को कुछ घटा दिया गया है जिसमें चालीस हज़ार यहाँ पे शो हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आप लोन अभी अप्लाई करना चाहते हैं तुरंत, तो स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन पर आप क्लिक करेंगे।
अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे कुछ सेकंड आपको यहाँ पे वेट करना है। अब आपको दोस्तों यहाँ से कुछ परमिशन देना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है please enable their permission on your phone. तो आपको यहाँ पे कुछ परमिशन देना होगा, जैसे कि कॉन्टैक्ट्स का, एसएमएस का और लोकेशन का। तो यहाँ पे अलाउ एक्सेस पे आपको क्लिक करना है नीचे। अब जैसे अलाउ एक्सेस पे क्लिक करेंगे सबसे पहले आपको यहाँ पे लोकेशन का एक्सेस देना है। आप अलाउ करेंगे, आप कॉन्टैक्ट लिस्ट जो आपको मोबाइल है उस मोबाइल में है उसका आपको परमिशन देना है, अलाउ करना है। अब आपको एसएमएस मैसेज का परमिशन अलाउ करना है। अब आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। दोस्तों परमिशन को अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार आइडेंटिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं identity type, to get started kindly select and ID type below. तो यहाँ पे दोस्तों आप आईडी को सिलेक्ट करेंगे कि आप किस आईडी के थ्रू लोन लेना चाहते हैं। तो जैसे आप आइडेंटिटी टाइप पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे Aadhar card का ऑप्शन मिलेगा और एक वोटर कार्ड का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आप Aadhar card se loan लेना चाहते हैं तो आप Aadhar card को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे Aadhar card का फ़ोटो खींचना है। तो देख सकते हैं have your original card handy to click clear photos. तो आपको क्लियर तरीके से अपने ओरिजिनल Aadhar card का फ़ोटो लेना है। चलिए मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। आप जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे कैमरा चालू हो जाएगा, आपको कैमरा का एक्सेस देना है। आप यहाँ से Aadhar card का फ़ोटो खींच लेंगे। इसके बाद दोस्तों जैसे आप Aadhar card का फ़ोटो खींच लेंगे, इसके बाद आपको एक सेल्फी भी खींचना है अपना। आप नेक्स्ट करेंगे, कैमरा चालू हो जाएगा, आपको कैमरा को अलाउ देना है, परमिशन देना है। इसके बाद आप एक सेल्फी कर खींच लेंगे और सबमिट कर देंगे। अब आपको यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप अपना Aadhar card और सेल्फी लेने का पेज मिलेगा तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना पूरा नाम एंटर करना है। देख सकते हैं यहाँ पे आप अपना पूरा नाम डालेंगे, आप अपना पेन नंबर डालेंगे, यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ यानी जन्मतिथि को डालेंगे और यहाँ से आप अपना जेंडर को सिलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल जो भी आप है सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको स्टेट एड्रेस पे अपना स्टेट डालना है। इसके बाद दोस्तों आपको अपना सिटी यहाँ पे डाल देना है, आपको अपना पिन कोड डालना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट स्टेट पे क्लिक करके अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप स्टेट सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे आपके सामने सभी स्टेट का लिस्ट आ जाएगा। तो यहाँ से आप अपना स्टेट को चूज़ कर लेंगे। इसके बाद स्टेट डालने के बाद आपको यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डाल देना है और यहाँ पे टर्म और कंडीशन को आपको चेक कर देना है। दोस्तों एड्रेस डालने के बाद अब आपको बैंक सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से अपना बैंक नेम और अकाउंट नंबर डालेंगे जिस अकाउंट में आप लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं। तो यहाँ से सबसे पहले आप बैंक नेम को चूज़ कर लेंगे, सभी बैंकों का लिस्ट आ जाएगा। आप यहाँ से अपना बैंक नेम को चूज़ करेंगे, यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट नंबर को डालेंगे। इसके बाद आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे लोन दोस्तों अब बैंक डिटेल डालने के बाद आपको यहाँ पे लोन अमाउंट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है swipe and tap to select a loan amount. तो आप यहाँ से स्वाइप करते रहिए, आपको जितना भी लोन अमाउंट चाहिए उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू ऑप्शन दिख रहा है, आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और कंफर्म कर देना है, आपका लोन अमाउंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा।
तो इस प्रकार दोस्तों आप ब्रांच पर्सनल लोन ऐप के थ्रू लोन ले सकते हैं, जो कि मैंने आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बता दी है कि कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। जो भी आप लोन अमाउंट लेंगे आपको इस ऐप के इंटरफेस में भी देखने को मिल जाएगा कि आपको इस ऐप के थ्रू कितना लोन आप लिए हैं। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को आगे शेयर कीजिए। और आपके मन में कोई भी कन्फ्यूज़न है या फिर लोन, लोन रीपेमेंट पर वीडियो चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।